हेलो दोस्तों, all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। ये वीडियो जो है मुख्य रूप से शिक्षक बहाली प्रक्रिया से जुड़ी हुई है। दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि नियोजन में बेदाग छवि वाले होंगे शामिल। दोस्तों देख सकते हैं कि जिला परिषद माध्यमिक, उच्च माध्यमिक शिक्षक नियोजन एवं प्रारंभिक विद्यालयों में शिक्षक नियोजन के लिए गुरुवार को एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन किया गया। वहीं पे डीआरडीए सभा कक्ष में आयोजित कार्यशाला में बीडीओ, डीईओ के अलावा नगर परिषद एवं नगर पंचायत के कार्यपालक अधिकारी शामिल थे। कार्यशाला को संबोधित करते हुए डीडीसी वरुण कुमार मिश्रा ने कहा कि नियोजन के लिए शिक्षक पदों की गणना प्राथमिक कक्षाओं के लिए अलग एवं उच्च प्राथमिक कक्षाओं के लिए अलग की जाएगी। वहीं पे नियोजन की अर्हता शर्त नियमावली 2012 के अनुरूप होगी। वहीं पे डीडीसी ने कहा कि नियोजन कार्य में ज़रूरत के अनुसार ही शिक्षकों की प्रतिनियुक्ति की जाएगी। इसमें इसका ख्याल रखेंगे कि अगर पूर्व में किन्हीं शिक्षक पर नियोजन कमेटी में किसी भी प्रकार का आरोप लगा हो, ऐसे शिक्षकों को प्रतिनियुक्त नहीं करेंगे ताकि नियोजन पर किसी भी प्रकार का सवाल न उठे। डीईओ वीरेंद्र नारायण ने कहा कि नियोजन से संबंधित मार्गदर्शिका का बेहतर ढंग से अध्ययन कर ले और निर्धारित तिथि के अनुसार ही कार्य का संपादन करना सुनिश्चित करें। अगर किसी भी प्रकार की परेशानी होने पर तत्काल वरीय अधिकारी को उसकी सूचना देकर उसका समाधान करेंगे। प्रत्येक विषयांक के कोटि में नियोजन नियमावली के अनुसार 50 प्रतिशत महिलाओं का नियोजन होगा। महिला अभ्यर्थी नहीं मिलने पर पद जो है रिक्त रहेगा। मौके पर प्रशिक्षु वरीय उप समाहर्ता दिलीप कुमार, स्थापना डीपीओ प्रमोद कुमार सह के अलावा अनुपस्थित थे। वहीं पे नियोजन के लिए शैक्षणिक योग्यता जो रखी गई है, दोस्तों आप सभी जानते हैं कि प्राथमिक कक्षाओं के लिए तीन विषयों के शिक्षक पदों का लिए नियोजन होना है। इसमें समान विषय के लिए शिक्षक अभ्यर्थियों की योग्यता inter plus B DElEd BEd रखा गया है और टीईटी पास रखा गया है। इसकी इसी प्रकार उर्दू भाषा के शिक्षक के लिए बिहार मदरसा शिक्षा बोर्ड द्वारा प्रदत्त मौलवी एवं उर्दू योग्यताधारी अभ्यर्थी 50 प्रतिशत अंकों के साथ इंटरमीडिएट उत्तीर्ण एवं बांग्ला भाषा में शिक्षक के लिए बांग्ला भाषा में 100 अंकों का बांग्ला विषय में उत्तीर्ण। इसी प्रकार मध्य विद्यालय में गणित, भौतिकी, रसायन में स्नातक अथवा स्नातक वनस्पति विज्ञान, जंतु विज्ञान, रसायन विज्ञान, जंतु विज्ञान में स्नातक अथवा बीए योग्यताधारी, इस प्रकार के विषयों के लिए अलग अलग योग्यता निर्धारित की गई है। इन योग्यताओं के अलावा डीएलएड और बीएड होना चाहिए, ट्रेनिंग, टीचर्स ट्रेनिंग होना चाहिए, साथ में आपका टीईटी पास होना चाहिए। दोस्तों, इस मीटिंग का मुख्य उद्देश्य था कि बेदाग छवि वाले व्यक्ति को ही शामिल करेंगे नियोजन में, जो पहले किसी न किसी मामले में फंस चुके हैं, किसी न किसी पर कोई भी संदेह है, उन्हें शामिल न की जाए। और सभी अधिकारियों को जो तालिका है वो बता दिया गया है कि इसको ठीक से आप पढ़ लीजिए और जो जिस समय पे जो काम होनी है उसी समय पे वो काम होनी चाहिए। अगर आपको दिक्कत होती है तो आप जो है बड़े अधिकारी से आप जो है संपर्क कर सकते हैं तत्काल, लेकिन आपका काम जो होगा इसी नियोजन डेट के अनुसार सही होगा। वहीं पे महिला नियोजन की बात करें तो महिलाओं के लिए 50 प्रतिशत सीट जो है आरक्षित है। अगर 50 प्रतिशत सीटों पर महिला शिक्षक नहीं मिलती है, सीट खाली रह जाती है, तो उसे रिक्त रखा जाएगा, उसकी जगह पर मतलब किसी पुरुष को उसमें शामिल नहीं किया जाएगा। तो आप सभी देख सकते हैं कि 50 प्रतिशत आरक्षण है महिलाओं को और जो भी रिक्त रिक्त सीट रहेंगे वो रह जाएगी खाली। साथ में विशेष रूप से जोर दिया गया है कि जो भी आरोपी शिक्षक है उन लोगों को प्रतिनियुक्त नहीं किया जाएगा किसी कार्य में, इस नियोजन कार्य में। साथ ही दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि नियोजन के लिए निर्धारित समय तालिका 16 अगस्त को जिला स्तर पर रोस्टर का अनुमोदन एवं नियोजन इकाई का प्रेषण होगा। उसके बाद 20 अगस्त को सभी नियोजन इकाई द्वारा नियोजन के लिए सूचना का प्रकाशन होगा और 26 अगस्त से लेकर 25 सितंबर तक आप सभी से आवेदन प्राप्त किए जाएंगे। और आगे भी इसी तरह से डिटेल पूरी दी गई है, जैसा कि आप सभी जानते हैं, मैं ऑलरेडी इस पर वीडियो बना चुका हूं। अगर दोस्तों आप लोग नहीं देखे हैं तो जाकर वीडियो देखिए। और लास्ट में अंततः आपको 9 से 13 दिसंबर के बीच में नियोजन इकाई द्वारा नियोजन पत्र जो है निर्गत किया जाएगा आप सभी का। तो दोस्तों मुख्य रूप से ये मीटिंग जो थी इसलिए थी कि आप सभी का जो भी काम होना है एकदम तय सीमा पर होना है और इसको लेकर सख्त हिदायत दी गई है कि जो डेट निर्धारित है उसी डेट पर हर काम को की जाए। अगर आपको दिक्कत होती है तो बड़े अधिकारी से मिले और काम को समाधान करें। तो दोस्तों ये है पूरी अपडेट। पूरी अपडेट जानने के बाद अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, इस तरह के लेटेस्ट अपडेट पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए और हो सके तो अपने दोस्तों में से शेयर भी कर दीजिए। तो पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।